Welcome back everyone, आप देख रहे हैं SR Motoworld और फिर मैं आया हूं एक नई video के साथ। और आज की इस video में हम बात करने वाले हैं India की पॉपुलर 160cc motorcycle के बारे में। जी हाँ, 160 सीसी में जब भी कोई motorcycle इंसान खरीदने जाता है तो वो ऐसा नहीं होगा कि tvs के शोरूम जाके RTR 160 4V ना देखे। जी हाँ, इस video में हम RTR 160 4V के बारे में positives और negatives के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, negatives भी मुझे इसमें महसूस हुए थोड़े से, क्योंकि जब मैंने motorcycle को चलाया, इसके साथ बहुत देर तक टाइम स्पेंड करा, तो उसमें बहुत सारी चीजें बाइक के बारे में अच्छी भी होती हैं, बहुत सारी चीजें बुरी भी होती हैं। लेकिन अगर आपने खरीद ली है तो उसमें बुरा मानने वाली कोई बात नहीं है, या आप खरीदने जा रहे हैं तो भी बुरा मानने वाली बात नहीं है, because हर एक बाइक के कुछ प्रोज होते हैं, कुछ कॉन्स होते हैं। किसी इंसान के लिए, किसी के लिए वो, किसी राइडर के लिए वो कॉन्स जो है, वो नेगेटिव जो है वो मैटर नहीं करेंगे, किसी राइडर के लिए हो सकता है वो नेगेटिव जो है मैटर करें। तो इसीलिए मैं आपको बता दूंगा कि मुझे क्या-क्या चीजें इसमें महसूस हुई और नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में हम थोड़ा सा video के एंड में बात करेंगे, क्योंकि वो थोड़े से कम भी हैं, लेकिन जो है वो बहुत ही जरूरी है आपके जानने के लिए। आपको सेल्समैन कभी भी नेगेटिव पॉइंट्स नहीं बताएगा बाइक के, तो सेल्समैन आपको positive पॉइंट्स बताएगा, नेगेटिव नहीं बताएगा। नेगेटिव बताना हमारा काम है कि आप जो है जब खरीद रहे हैं तो आपके बैक ऑफ the mind आपको मालूम हो कि उसमें वो चीजें प्रॉब्लम है या नेगेटिव्स हैं जिसके साथ आपको जो है टाइम स्पेंड करना पड़ेगा या उसके साथ बेयर करना पड़ेगा, आगे चलना पड़ेगा। तो आज की इस video में हम जानते हैं कि RTR 160 4V में क्या-क्या नेगेटिव पॉइंट्स मिल जाते हैं। RTR 160 4V एक नेकेड motorcycle है जो कि 160cc के सेगमेंट में फॉल करती है। 160cc segment में जब भी कोई इंसान बाइक खरीदने जाए तो RTR 160 4V को ऐसा नहीं हो सकता कि भूल जाए। NS 160, RTR 160 4V, ये जो motorcycle का सेगमेंट है, एक्सट्रीम 160R, इनको नहीं भूल सकता कोई भी, क्योंकि ये हॉटेस्ट और पॉपुलर मोटरसाइकिल्स हैं इंडियन टू व्हीलर मार्केट की 160 सीसी में। और 150 सीसी का सेगमेंट जो है वो थोड़ा सा कम पावरफुल सेगमेंट है और वो मेनली सिटी कम्यूटिंग के लिए यूज होता है कि लुक्स sporty मिल जाए और 150 सीसी का इंजन मिल जाए जो कि माइलेज भी अच्छा निकाल के दे दे, performance की उतनी नीड नहीं होती। लेकिन जिनको performance की नीड होती है वो RTR 160 4V जरूर देखते हैं, because इसमें जो इंजन है वो 159.7 सीसी का इंजन मिल जाता है और मैक्स पावर ये निकालता है 17.55 PS की और मैक्स टॉर्क निकालता है 14.7 न्यूटन मीटर्स का। Race tuned fuel injection system मिल जाता है, 5 स्पीड gearbox आपको मिल जाता है। तो ये इंजन की हुई स्पेसिफिकेशंस। बाइक के लुक्स की अगर बात कर लें तो बाइक के लुक्स में जो सबसे बेहतरीन जो मुझे लुक्स अच्छे लगते हैं, जो ऑफसेट फ्यूल टैंक लिड दिया हुआ है वो मुझे देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है, जिससे एक sporty फील आता है। टैंक इसका बहुत मस्कुलर है, जिससे आप बाइक पर बैठेंगे या ऊपर से इसका व्यू लेंगे, टॉप व्यू देखेंगे तो बाइक देखने में बहुत ही खूबसूरत और मस्कुलर लगती है। एक वो मस्कुलर और चौड़ी बाइक का फील देगी आपको, बड़ी बाइक का फील देगी। ये चीज इसमें बहुत अच्छी है। आइए सबसे पहले positive पॉइंट से हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहली चीज मुझे इसमें राइड क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। राइड क्वालिटी में कंफर्ट, कंफर्ट बाइक का सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, because जब आप बाइक पर बैठ रहे हैं तो आपको कहीं जाना है, पॉइंट ए से पॉइंट बी जाना है, आप कंफर्ट के साथ जाएं, कंफर्टेबल तरीके से बैठकर जाएं। ये चीज RTR 160 4V में मुझे सबसे बेहतरीन लगी, because इस सेगमेंट की जो गाड़ियां हैं उसमें या तो कंपनीज ने बहुत ज्यादा स्टिफ सस्पेंशन दे दिया या बहुत ज्यादा सॉफ्ट सस्पेंशन दे दिया, जिससे हैंडलिंग खराब हो गई है। लेकिन RTR 160 में ये चीज मुझे अच्छी लगी कि हैंडलिंग भी बहुत जोरदार है और उसके साथ ही सस्पेंशन सेटअप तो ए क्लास है और सीट के तो क्या ही कहना है, सीट आपको लंबी भी मिल जाती है। तो RTR 160 अगर कोई 160 सीसी सेगमेंट में मुझसे पूछता है कि फैमिली के लिए कौन सी बाइक है, तो मैं उसको RTR 160 4V recommend कर देता हूं। तो सिंगल सीट आपको मिल जाती है, स्प्लिट सीट सेटअप नहीं मिलता जो कि जगह ज्यादा घेरता है और यूजफुल भी नहीं होता। तो सिंगल सीट सेटअप में आप वाइफ के साथ भी ट्रैवल कर सकते हैं बहुत ही अच्छा आपको कंफर्ट उसमें मिल जाएगा। सीट कंफर्ट बहुत अच्छा है, सस्पेंशन की ट्यूनिंग बहुत अच्छी है, सस्पेंशन जो है वो पॉट होल्स अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेते हैं और उसके साथ ही motorcycle की हैंडलिंग बहुत एफर्टलेस मिलती है। तो हैंडलिंग के साथ साथ सस्पेंशन सेटअप भी अच्छा हुआ है, हैंडलिंग भी कॉम्प्रोमाइज नहीं हुई, सस्पेंशन का कंफर्ट भी कॉम्प्रोमाइज नहीं हुआ। ये चीज मुझे इसमें बहुत अच्छी लगी कि कंफर्ट की रिगार्डिंग अगर आपको कंफर्टेबली बैठकर ट्रैवल करना है motorcycle पर तो आप RTR 160 4V पर जा सकते हैं, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी चीज मुझे इसमें महसूस हुई जो कि मैं इसके positive points में इंक्लूड करूंगा, वो है इंजन का performance. इंजन जो है वो 17.5 PS की प्रोड्यूस करता है मैक्स पावर। तो ये जो पावर आप देख रहे हैं ना, ये ऑन पेपर भी ज्यादा है और ऑन रोड भी ज्यादा है। कुछ मोटरसाइकिल्स में पेपर पे तो पावर ज्यादा लिखी रहती है लेकिन रोड पे भागती नहीं है। तो इस motorcycle में आपको ऑन पेपर भी ज्यादा मिलती है और ऑन रोड भी आपको performance अच्छा मिल जाता है। तो मैंने शुरू में भी बोला था कि लोग 160 सीसी की मोटरसाइकिल्स पर performance के लिए जाते हैं और performance आपको जो है वो rtr में बेहतरीन मिल जाता है। अगर आपको performance चाहिए, जीरो टू सिक्सटी फिगर्स अच्छे चाहिए हैं और जीरो टू हंड्रेड motorcycle जो है वो अच्छे से एक्सेलरेट करे, फास्ट एक्सेलरेट करे, तो वो आपको इसमें मिल जाता है। उसके साथ ही आपको इसमें राइडिंग मोड्स मिल जाते हैं, तो फीचर्स के तो क्या ही कहना है। तो ये भी आपको चीज अच्छी मिलती है कि उसमें जो पावर है वो थोड़ी सी कम हो जाएगी। तो रेन मोड अगर आप डाल देंगे तो रेन मोड में पावर उतनी ज्यादा नहीं आएगी व्हील्स पर, जिस वजह से व्हील्स स्किड नहीं होंगे। तो अगर आप एक performance ओरिएंटेड राइडर हैं और आपका बजट 160 सीसी की motorcycle लेने तक का ही है तो RTR 160 4V आप डेफिनेटली ले सकते हैं। Top end performance, mid range performance, low end punch बहुत जबरदस्त आपको मिल जाता है। मुझे तो performance को लेकर कोई भी प्रॉब्लम इसमें महसूस नहीं हुई। तीसरी चीज मुझे जो इसमें सबसे बेहतरीन लगी RTR 160 4V में वो ये कि TVS के इंजन जो है वो लोग हमेशा ये बोलते थे पहले कि रिफाइंड नहीं है, एक वो स्मूथ फील नहीं आता जैसे कि जापानीज इंजन में आता है, वो एकदम स्मूथ फील नहीं आता। लेकिन इस motorcycle में वो चीज कंप्लीटली सॉल्व हो गई है। इंजन बहुत ही स्मूथ है, वो आपको हार्श राइड क्वालिटी वाला फील नहीं मिलेगा और उसके साथ ही इंजन से कोई टिकिंग नॉइज, कोई नॉकिंग नॉइज मैंने जब चलाई मुझे तो महसूस नहीं हुई। तो ये चीज मुझे काफी अच्छी लगी कि ओवरऑल इंजन रिफाइनमेंट जो है वो उस पर कंपनी ने फोकस करा, इंजन रिफाइनमेंट बेहतर हो गया, इंजन स्मूथ वर्किंग हो गया है और ओवरऑल वाइब्रेशंस इंजन से कम हो गए हैं। ये चीज मुझे बहुत महसूस हुई इसमें। तो इंजन रिफाइनमेंट के साथ जब आप चलते हैं ना तो आपको एक अच्छी स्मूथ राइड क्वालिटी वाला फील मिलता है जो कि RTR 160 में एग्जिस्ट करता है। और उसके साथ ही स्मूथ राइड क्वालिटी के साथ इंजन वाइब्रेशंस कंट्रोल करने के साथ कंपनी ने गियर बॉक्स भी बहुत अच्छा दिया है। तो गियर बॉक्स भी इसका स्लिक शिफ्टिंग आपको मिल जाता है, वो कोई ठक से जो नॉइज आती है वो नॉइजेज नहीं आएंगी, क्लिकिंग नॉइज, क्रैकलिंग नॉइज, कोई नॉइज नहीं आएगी इसमें। गियरबॉक्स नॉची नहीं है, कोई फॉल्स न्यूट्रल नहीं आएगा, सारी चीजें जो है वो गियरबॉक्स में भी अच्छी हैं और इंजन स्मूथनेस के रिगार्डिंग भी अच्छी हैं, वाइब्रेशंस जो है वो इंजन में ज्यादा नहीं है। नेक्स्ट positive पॉइंट जो RTR 160 4V का है और वो आपको डेफिनेटली उसको देखते से ही महसूस हो जाएगा, वो है इसके लुक्स। लुक्स मैं आपको शुरू में भी बता चुका हूं, बहुत अच्छे लुक्स मिलते हैं, ओवरऑल बहुत मस्कुलर लुक्स मिलते हैं। एलईडी headlamp मिल जाता है, एलईडी टेल लैम्प मिल जाता है और लुक्स के साथ फीचर्स भी जोड़ लीजिए क्योंकि आपको राइडिंग मोड्स भी मिल जाते हैं। तो ये चीज बहुत ही अच्छी है कि ओवरऑल लुक्स जो है वो बाइक के बहुत अच्छे दिए हैं और ओवरऑल ये एक sporty motorcycle वाला लुक देती है जो कि हेड्स को रोड पर टर्न करेगी, जो कि लोग आपको पलट कर जरूर देखेंगे कि ये motorcycle जा कौन सी रही है। और उसके साथ ही एग्जॉस्ट नोट भी अच्छा बेसी आपको मिल जाता है, जिस वजह से लोग इसको जरूर पलट कर देखेंगे और motorcycle ओवरऑल बहुत देखने में अच्छी और sporty लगती है। चलिए तारीफें बहुत हो गई motorcycle के बारे में, कुछ नेगेटिव पॉइंट्स जो मैंने इसके बारे में ऑब्जर्व करे, मुझे ऐसा लगा कि नेगेटिव पॉइंट्स हैं गाड़ी के बारे में।
वो मुझे ये महसूस हुए कि टायर्स टायर्स जो हैं, देखिए मैंने बोला लुक्स बहुत अच्छे हैं, स्पोर्टी हैं, सब कुछ अच्छा है, टायर्स इतने स्किनी क्यों दिए हैं? अगर आप 150 सीसी motorcycle से इसको कंपेयर करेंगे तो उनमें भी 140 सेक्शन आपको टायर मिल जाता है। तो इसमें टायर जो है वो कंपनी थोड़ा फैट दे सकती थी, जो कि कॉर्नरिंग स्टेबिलिटी को इसकी डिक्रीज करता है। जब कंपनी ने हैंडलिंग इतनी अच्छी दे दी, कंफर्ट अच्छा दे दिया, तो टायर्स अगर चौड़े मिल जाते हैं, इसमें वाइड टायर्स मिल जाते हैं, तो इसकी हैंडलिंग और भी जबरदस्त हो जाती। कॉर्नर्स पर यह बाइक और स्टेबल हो जाती। अभी ये कॉर्नर्स पर या ग्रेवल पर थोड़ा सा स्किटिश फील देती है, थोड़ा सा स्किड होने वाला फील देती है। तो सेफ्टी के लिहाज से मुझे ऐसा लगा कि टायर्स जो है वो थोड़े से और वाइड मिलते तो बेहतर रहता, राइडर्स की सेफ्टी जो है वो कॉम्प्रोमाइज नहीं होती। टायर्स जो है वो लुक्स भी इंप्रूव कर देते, हैंडलिंग भी इंप्रूव कर देते, सारी चीजें आपको अच्छी मिल जाती। नेक्स्ट नेगेटिव पॉइंट जो मुझे लगा इसका वो ये है कि टॉल राइडर्स के लिए ये थोड़ी सी अनकंफर्टेबल हो सकती है, बिकॉज कंपनी ने इसमें थोड़ा सा राइडिंग पॉस्चर जो है वो ऐसा देने की कोशिश करी है कि आपको sporty फील आ जाए। हालांकि वो अच्छा भी लगेगा शॉर्ट राइडर्स के लिए, लेकिन टॉल राइडर्स के लिए वो अनकंफर्टेबल हो सकता है। अगर आपकी हाइट फाइव फुट नाइन इंच से ज्यादा है या सिक्स फुट के ऊपर है हाइट, तो rtr जो है वो आपको थोड़ा सा क्रैम्प्ड सी महसूस होगी, बिकॉज इसकी जो लोअर बॉडी पोजीशन है, क्योंकि इसमें जो कंपनी ने फुट पेग पोजीशनिंग करी है वो ऊपर की तरफ करी है, जिस वजह से lower body posture taller riders का क्रैम्प्ड फील हो सकता है। तो ये चीज मुझे लगी कि टॉल राइडर्स अगर हैं तो वो थोड़ा सा अनकंफर्टेबल महसूस कर सकते हैं। तो आप एक बार जाइए, टेस्ट ड्राइव लीजिए, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि सही में अनकंफर्टेबल है तो फिर रहने दीजिए, और हो सकता है कि आपको, हो सकता है किसी को लगे किसी को ना लगे, लेकिन टॉल राइडर्स के लिए ओवरऑल जो फुट पेग पोजीशनिंग है वो थोड़ी सी ऊपर की तरफ है। नेक्स्ट नेगेटिव पॉइंट मुझे इसमें लगा कि इंजन में कंपनी ने performance तो अच्छा दे दिया, लेकिन इनिशियल बाइट ब्रेक्स की लैक करती है। ब्रेकिंग जो है वो उतनी शार्प और उतनी रिस्पॉन्सिव नहीं है। अगर ब्रेक्स की बात करें तो ब्रेक्स थोड़े से और इसके बेटर हो सकते थे और इंप्रूव हो सकते थे। ब्रेक्स ऐसा नहीं है कि motorcycle को रुकने ही नहीं देंगे, लेकिन अगर इसके सेगमेंट में हम दूसरी motorcycle से कंपेयर करें तो दूसरी मोटरसाइकिल्स में जो इनिशियल बाइट और रिस्पॉन्स मिलता है ब्रेक से, वो रिस्पॉन्स इस बाइक में नहीं है। हालांकि इसके जो इंजन है उसको रोकने के लिए ब्रेक्स केपेबल हैं, आप अगर उसको बहुत तेज लीवर को दबाएंगे तभी आपको अच्छा performance मिलेगा। अगर आप लीवर को हल्का सा दबा रहे हैं तो वो आपको एक इनिशियल बाइट और अच्छा रिस्पॉन्सिवनेस जो है ब्रेक से शार्प बाइट नहीं मिलेगी। ये चीज मुझे महसूस हुई कि शार्प बाइट जो है वो ब्रेक्स में एग्जिस्ट करनी चाहिए, जो कि आपको कॉन्फिडेंस देंगे कि हाँ motorcycle के जो ब्रेक्स हैं वो केपेबल हैं। और लास्ट जो इसमें नेगेटिव पॉइंट मुझे लगा कि वो बाइक का नेगेटिव पॉइंट नहीं है, वो ओवरऑल सर्विस इंडस्ट्री का नेगेटिव पॉइंट है। बाइक का जो tvs का जो सर्विस नेटवर्क है वो तो अच्छा है, लेकिन सर्विस क्वालिटी जो है वो हाई एंड मोटरसाइकिल्स जैसे कि RTR 160, RTR 200, RTR 3, RTR 310 और RR 310, इनको लेकर जो है वो थोड़ा सा सर्विस क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं लगी। ये ओनर्स का रिव्यू है जो मैंने ओनर्स से लिया है। ओनर्स का यही कहना है कि बाइक तो हम लेते हैं तो बहुत अच्छी चलती है, नई बाइक हमेशा tvs की बहुत अच्छी है, लेकिन जैसे ही वो सर्विस पे जाती है वहां पर वो क्वालिटी नहीं मिलती, सर्विस क्या है सही से नहीं होती, कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि bikes उसके बाद जो है वो हमारा एक्सपीरियंस थोड़ा सा बिगड़ने लगता है। तो सर्विस एक्सपीरियंस थोड़ा सा और बेटर हो जाए, या अगर आपके जो सिटी है आपके सिटी में अगर डीलरशिप्स बहुत ज्यादा है तो वहां पर आप motorcycle खरीद सकते हैं, क्योंकि ज्यादा डीलरशिप्स में कॉम्पिटिशन ज्यादा रहता है, जिस वजह से हर एक डीलरशिप जो सर्विस है उसकी क्वालिटी इंप्रूव करने की कोशिश करता है। तो इसीलिए सर्विस नेटवर्क, सर्विस का थोड़ा सा क्वालिटी का एक इशू है कि ये हाई एंड मोटरसाइकिल्स को, क्योंकि इनके जो टेक्नीशियंस हैं वही टेक्नीशियंस जो कि TVS रेडियन या ये TVS Raider 125 100 सीसी की मोटरसाइकिल्स पर काम कर रहे हैं, उन्हीं को ये 200 और 160 सीसी की मोटरसाइकिल्स दे देते हैं जो कि थोड़े हाई एंड इक्विपमेंट के साथ आती हैं। अगर आपको ये video पसंद आई, इन्फॉर्मेटिव रही हो आपके लिए, तो video को लाइक करना मत भूलिएगा, SR Motoworld को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। So guys, thanks for watching, stay tuned till then, wait for my next upcoming interesting videos.